Arvind Kejriwal को देना होगा इस्तीफा, सुनीता केजरीवाल को आपकी कमान। प्रचार के मैदान में केजरीवाल ने बीवी को उतारा। आप नेताओं की बगावत, पार्टी में भगदड़। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital tv की स्पेशल स्टोरी। केजरीवाल के बिना आम आदमी पार्टी अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है। ऐसे में पार्टी छोड़ने वालों की भी लाइन लग चुकी है। लेकिन इस बीच जेल में बैठे केजरीवाल ने एक बड़ा सियासी दांव चला है। केजरीवाल ने अब पूरी तरह से अपनी बीवी को पार्टी की कमान सौंप दी है। शराब घोटाले में जेल में बंद सीएम केजरीवाल की गैर मौजूदगी में आम आदमी पार्टी की तरफ से प्रचार की बागडोर कौन संभालेगा, ये सवाल सभी को परेशान कर रहा था। इसे लेकर कयासों का दौर चलता रहा। अब प्रचार की रफ्तार पकड़ने के साथ ही इसे लेकर तस्वीर साफ हो चुकी है। केजरीवाल के गैर मौजूदगी में उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल ने प्रचार के मोर्चे पर कमान संभाल ली है। सीएम केजरीवाल के गैर मौजूदगी में उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल छब्बीस अप्रैल से आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों के पक्ष में अपने प्रचार अभियान की शुरुआत करने वाली हैं। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने ये जानकारी दी। संजय सिंह ने लोकसभा चुनाव को लेकर प्रचार अभियान पर कहा कि सुनीता केजरीवाल के साथ ही पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी दिल्ली में आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। लोकसभा चुनाव में केजरीवाल का इमोशनल कार्ड, सुनीता केजरीवाल के हाथों में आई आप नेताओं की डोर, संजय सिंह और आतिशी के कतरे गए पर। आम आदमी पार्टी में सुनीता की भूमिका होगी सबसे बड़ी। क्या नेता मानेंगे सुनीता केजरीवाल की बात? ये पहला मौका है जब किसी लोकसभा चुनाव में सुनीता केजरीवाल आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों के समर्थन में चुनावी जनसभाएं कर रही हैं, वोट मांगती नजर आने वाली हैं। सुनीता केजरीवाल दो हज़ार बीस के दिल्ली विधानसभा चुनाव में भी एक्टिव नजर आई थी, लेकिन तब वो अपने अरविंद केजरीवाल के समर्थन में उनके निर्वाचन क्षेत्र नई दिल्ली में पर्चे बांटती नजर आई थी। सुनीता ने तब भी किसी जनसभा को संबोधित नहीं किया था और ना ही वो नई दिल्ली विधानसभा क्षेत्र के बाहर किसी और सीट पर प्रचार करती नजर आई थी। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को ईडी ने इक्कीस मार्च को गिरफ्तार कर लिया था। केजरीवाल फिलहाल तिहाड़ जेल में बंद हैं। दिल्ली सीएम के जेल जाने के बाद बदली परिस्थितियों में सुनीता का रोल भी बदल गया। केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद से ही सुनीता उनके संदेश पार्टी नेताओं तक पहुंचाने का काम कर रही हैं। वो इंडी ब्लॉक की तरफ से दिल्ली के रामलीला मैदान और झारखंड में आयोजित रैली में भी शामिल हो चुकी हैं। आम आदमी पार्टी ने सुनीता को गुजरात के लिए जारी स्टार प्रचारकों की लिस्ट में भी जगह दी थी। सुनीता का नाम इस लिस्ट में सीएम केजरीवाल के ठीक बाद था, यानी दूसरे नंबर पर। पार्टी की कमान सुनीता को देना, क्या ये एक सोची समझी रणनीति है? क्या इससे केजरीवाल की गैर मौजूदगी की भरपाई हो पाएगी? क्या आप नेता सुनीता केजरीवाल की बात मानेंगे, जिन्हें अरविंद केजरीवाल ने उन नेताओं के सिर पर बैठा दिया है जो खुद को सीएम पद का बेहतर उम्मीदवार मान रहे थे? संजय सिंह तो खुद इस फिराक में थे कि पार्टी की कमान कैसे भी उनके हाथों में आ जाए।
आतिशी से लेकर गोपाल राय और सौरभ भारद्वाज भी सीएम पद की लाइन में थे, लेकिन केजरीवाल ने फिर ऐसी चाल चली कि सीएम पद परिवार में ही रहने वाला है, लेकिन इससे पार्टी में नाराजगी बढ़ना तय है। ऐसे में चुनावों के बीच इस्तीफों की लाइन भी लगने वाली है, यानी केजरीवाल का ये दांव फिर उल्टा पड़ सकता है। इधर आम आदमी पार्टी की तरफ से ये दावे किए जाने लगे हैं कि इंडी अलायंस की सरकार आ रही है। संजय सिंह ने पच्चीस अप्रैल को मीडिया से बात करते हुए कहा,
तो इंडिया गठबंधन की सरकार आ रही है, प्रधानमंत्री ने मान लिया। ये तो बड़ी खुशखबरी दी आपने। प्रधानमंत्री ने मान लिया कि इंडिया गठबंधन की सरकार आ रही है। अभी तक तो चार सौ पार चार सौ पार कर रहे थे, पहली बार वो मान गए कि इंडिया गठबंधन की सरकार आ रही है। अब ऑप्शन की बात बता रहा हूं आपको।
संजय सिंह जब से जेल से बाहर आए हैं उसके बाद से ही इनके निशाने पर बीजेपी और पीएम मोदी है। ये जनाब हर रोज मीडिया के सामने बड़े खुलासे के नाम पर सिर्फ पीएम मोदी को गाली देते नजर आ जाते हैं। इनको लग रहा था कि इनके माई बाप यानी आम आदमी पार्टी के मुखिया केजरीवाल जेल में बंद होने के बाद इन पर ज्यादा भरोसा करेंगे और दो हज़ार चौबीस चुनावों की जिम्मेदारी इन्हें देंगे, लेकिन इनके साथ तो केजरीवाल ने खेला कर दिया। इन्हें छोड़कर पार्टी की जिम्मेदारी अब अपनी बीवी को सौंप दी है। ऐसे में संजय सिंह अब अपना आपा खो चुके हैं और गुस्से में पीएम मोदी पर झूठे आरोप लगा रहे हैं। उन्होंने कहा,
अपने एक ही दोस्त को कोयला दे दिया, गैस दे दिया, बिजली दे दिया, पानी दे दिया, सड़क दे दिया, स्टील दे दिया, पोर्ट दे दिया, एयरपोर्ट दे दिया, ढाई लाख करोड़ रुपए का कर्जा दे दिया, पंद्रह लाख करोड़ रुपए चंद पूंजीपतियों का माफ कर दिया, साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए चंद पूंजीपतियों का बैंक सेटलमेंट के जरिए माफ कर दिया। और तो और अपने भतीजे को, जिसको क्रिकेट का बल्ला पकड़ना नहीं आता, उसको बी सी सी आई का चेयरमैन बना दिया। तो नीलाम तो आप कर रहे हैं इस देश को, नीलाम तो।
संजय सिंह अकेले नहीं हैं जो बीजेपी और पीएम मोदी पर इस तरह के आरोप लगा रहे हैं। आम आदमी पार्टी की नेता और दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी का भी यही हाल है, क्योंकि इन मैडम को भी सीएम बनने का अरमान था। इन्हें लगा कि वो केजरीवाल के काफी करीबी हैं तो केजरीवाल जेल जाने के बाद इन्हें पार्टी की जिम्मेदारी दे सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये बेचारी मुंह ताकती रह गई। वहीं गोपाल राय और सौरभ भारद्वाज को भी केजरीवाल ने ठिकाने लगा दिया। और अब इन नेताओं के, सुनीता केजरीवाल के, अब ये जो सभी नेता जो सीएम बनने के अरमान पाले बैठे थे वो सब सुनीता केजरीवाल के अंडर ही काम करेंगे। यानी अब अरविंद केजरीवाल नहीं तो मैडम सुनीता केजरीवाल का हुक्म इन्हें मानना पड़ेगा। इससे इन नेताओं की बौखलाहट इनके बयानों में भी नजर आने लगी है। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद उनकी पत्नी सुनीता आक्रामक मूड में है। केजरीवाल के जेल जाने के बाद उन्होंने पहले अपने पति के संदेश को आम लोगों तक भेजने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन उन्हें यहां लोगों के भद्दे भद्दे कमेंट का सामना करना पड़ा। इसके बाद रांची में इंडी गठबंधन की रैली में मोदी सरकार को जमकर कोसा।
अब उन्होंने दिल्ली में आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों के लिए रोड शो निकालने की तैयारी कर ली है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी के सभी चारों उम्मीदवारों के लिए सुनीता केजरीवाल जनसभाएं, रैलियां, रोड शो करने वाली हैं। सुनीता केजरीवाल शनिवार और रविवार को रोड शो करेंगी और दिल्ली के चारों लोकसभा उम्मीदवारों के लिए वोट मांगेंगे, जिसकी शुरुआत पूर्वी दिल्ली से हो सकती है। वो सबसे पहले कोंडली क्षेत्र में रोड शो करेंगी। इस पूर्वी दिल्ली लोकसभा सीट से विधायक कुलदीप कुमार जो हैं वो चुनावी अखाड़े में हैं। सुनीता केजरीवाल ने की थी रांची में रैली। सुनीता का दावा, केजरीवाल जल्द जेल से निकलेंगे। सुनीता केजरीवाल छब्बीस अप्रैल को दिल्ली लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार करती नजर आने वाली हैं। यानी केजरीवाल समझ चुके हैं कि दो हज़ार चौबीस चुनाव में वो हिस्सा नहीं ले पाएंगे। इक्कीस मार्च को मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ई डी की तरफ से केजरीवाल को गिरफ्तार करके और उसके बाद प्रचार अभियान को गति देने के लिए भी सुनीता केजरीवाल को धीरे धीरे अपनी छवि से बाहर निकलने के लिए और एक बड़ी भूमिका में दिखाने के लिए ये सारा जो प्लान था वो केजरीवाल ने किया। केजरीवाल इक्कीस मार्च को गिरफ्तार हुए थे और वो न्यायिक हिरासत में सात मई तक रहने वाले हैं। अभी हाल ही में सुनीता केजरीवाल ने अपने पति को काफी बहादुर और शेर कहा था। उनका कहना था कि केजरीवाल जेल में भी भारत माता की चिंता करते हैं। रांची में विपक्षी भारत ब्लॉक की रैली में नारे लगाते हुए कहा था, जेल के ताले टूटेंगे, अरविंद केजरीवाल हेमंत सोरेन छूटेंगे। अरविंद केजरीवाल की सत्ता की कोई इच्छा नहीं है, वो सिर्फ देश की सेवा करना चाहते हैं, वो देश को नंबर एक बनाना चाहते हैं। कई लोग कहते हैं कि ये मुश्किल है। उन्होंने कहा था कि केजरीवाल के खाने पर कैमरा लगा हुआ है, वो शुगर के मरीज हैं और पिछले बारह दिनों से हर दिन पचास यूनिट इंसुलिन ले रहे हैं, लेकिन उन्हें जेल में इंसुलिन नहीं दिया जा रहा है। वो दिल्ली के सी एम को मारना चाहते हैं। सुनीता केजरीवाल ने हनुमान जयंती के मौके पर भी मंगलवार को दिल्ली के प्राचीन हनुमान मंदिर में दर्शन किए थे। मंदिर से लौटते वक्त सुनीता ने कहा था कि वो जल्द ही आम आदमी पार्टी सुप्रीमो के साथ वापस आएंगे, लेकिन उनका ये दावा हवा हवाई हो गया। अब पार्टी की कमान उनके हाथों में आ चुकी है। ऐसे में देखना होगा कि सुनीता केजरीवाल की ये भूमिका पार्टी में क्या कमाल करती है। और जिस तरह से सुनीता केजरीवाल को आगे किया गया है उससे साफ है कि केजरीवाल जल्द अपने इस्तीफे का ऐलान करने वाले हैं, जिसके बाद ऑफिशियली सुनीता केजरीवाल दिल्ली सत्ता अपने हाथों में लेंगी। वैसे सुनीता केजरीवाल को लेकर पहले से ही माहौल तैयार कर लिया गया था, लेकिन इस बीच केजरीवाल को लग रहा था कि उन्हें कोर्ट से शायद जमानत मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उनकी न्यायिक हिरासत सात मई तक के लिए बढ़ा दी गई। और इस बीच पच्चीस अप्रैल को ई डी ने भी शराब घोटाले में केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ जो याचिका दी गई थी उसका विरोध किया। अब चौबीस अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में दायर हलफनामे में ई डी ने कहा है कि कई बार समन भेजे जाने के बावजूद उन्होंने एजेंसी के साथ सहयोग नहीं किया। ई डी ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि नौ बार समन मिलने के बावजूद केजरीवाल पूछताछ से बच रहे थे। उनके इसी रवैये से जांच अधिकारी को गिरफ्तारी की वजह मिली है। साथ ही जांच अधिकारी के पास मौजूद चीजों ने भी यह साबित करने में मदद की है कि वो दोषी हैं। ई डी ने यह भी कहा कि केजरीवाल को किसी दुर्भावना या दूसरे कारणों से गिरफ्तार नहीं किया गया है। किसी अपराध की जांच एक ऐसा क्षेत्र है जो जांच एजेंसी के लिए रिजर्व है। उनकी गिरफ्तारी भी जांच का हिस्सा है।
सुप्रीम कोर्ट ने पंद्रह अप्रैल को अरविंद केजरीवाल की याचिका पर सुनवाई करते हुए शराब घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग केस में ई डी से चौबीस अप्रैल तक जवाब मांगा था। ई डी ने केजरीवाल को इक्कीस मार्च को गिरफ्तार किया था। वो फिलहाल दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद हैं। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की न्यायिक हिरासत सात मई तक बढ़ा दी है। ई डी के हलफनामे से साफ है कि लंबे वक्त तक केजरीवाल जेल में ही रहने वाले हैं। ऐसे में उन्होंने अब अपनी बीवी को आगे करके बता दिया कि उनकी राजनीतिक विरासत की हकदार उनकी बीवी सुनीता केजरीवाल है। तो स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital tv को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।